नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल FUN STUDY में, जिसमें हम staticgk के हैंड रिटन नोट्स पढ़ते हैं। दोस्तों, आज का टॉपिक है रेल उत्पादन इकाई, जो कि हमारे आगामी प्रतियोगी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए आज हम लोग पढ़ेंगे रेल उत्पादन इकाई, जिसमें सबसे पहला है रेल डिब्बे का निर्माण कपूरथला में, डीजल इंजन संघटक का निर्माण पटियाला में, वातानुकूलित रेल कोच फैक्ट्री रायबरेली में, रेल पहिया कारखाना छपरा में, यात्री कोच मरम्मत मुजफ्फरनगर में, यात्री सवारी स्प्रिंग निर्माण ग्वालियर में, डीजल विद्युत इंजन कारखाना वाराणसी में, सबसे पुराना रेल वर्कशॉप जमालपुर में, सवारी डिब्बे निर्माण पेराम्बूर में, डीजल विद्युत लोकोमोटिव इंजन तिरुचिरापल्ली में, पहिए व धुरी संयंत्र बेंगलुरु में। दोस्तों, इस वीडियोज को जिनको परीक्षा देनी हो वही नहीं देख सकते हैं, जिनको हमारे देश के संपत्ति के, हमारे देश के railway के बारे में ज्ञान अर्जित करना है वो इन वीडियोज को देख सकते हैं। कोई भी हो, छोटा बच्चा, बड़े छात्र और जिनको भी भारत के railway संपत्ति में रुचि है वो इन वीडियो को देखें। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें और वीडियोज अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक भी करें। नेक्स्ट है दोस्तों पहिया व धुरी संयंत्र, जो कि बेंगलुरु में बनता है। नेक्स्ट है दोस्तों चितरंजन लोकोमोटिव, ये चितरंजन में है। डीजल इंजन आधुनिकीकरण पटियाला में होता है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी में, रेल कोच फैक्ट्री पेराम्बूर में, रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला में, ये दो जगह है। फिर नेक्स्ट दोस्तों पहिया कारखाना छपरा में। नेक्स्ट दोस्तों रेल इंजन मधेपुरा में। नेक्स्ट दोस्तों रेल इंजन कारखाना मढ़ौरा में भी है। नेक्स्ट दोस्तों रेल कोच फैक्ट्री रायबरेली में भी है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोज़ में कोई त्रुटि लगे तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आए तो आप लाइक करिए, शेयर करिए और अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करिए।
दोस्तों, चैनल पर जल्द ही सीटेट की क्लास चलाई जाएगी, जिसके लिए विश्वास बैच नाम दिया गया है। विश्वास बैच इसलिए नाम दिया गया है क्योंकि जो आपको पढ़ाया जाएगा वो हूबहू क्वेश्चन उससे आपको आपके पेपर में मिलेंगे। इसलिए आप लोग विश्वास करके वीडियोज को देखिए, लाइक करिए और शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास वीडियोज को पहुंचाइए। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोज पसंद आए तो आप लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।